Hello everyone, welcome back. So another series है entrepreneurship की, जिसमें कि हम फैमिली बिजनेस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। फैमिली बिजनेस के नाम से ही क्लियर है कि ऐसा बिजनेस जिसमें फैमिली के मेंबर्स इन्वॉल्व होते हैं। फैमिली बिजनेस को काफ़ी नाम से जाना जाता है, जैसे कि फैमिली ऑन्ड, ऐसा बिजनेस जो फैमिली के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, या family controlled business, family managed, या फिर बिजनेस या फिर इंडस्ट्रियल हाउस के नाम से भी जानते हैं। फैमिली बिजनेस को हम डिफरेंट वे में लेते हैं एंड ऐसा बिजनेस जिसमें कि ज़्यादा controlling power, decision making power family के मेंबर्स के पास होती है and voting power maximum members के पास, फैमिली मेंबर्स के पास होती है, उसी को हम फैमिली बिजनेस कहते हैं। फैमिली बिजनेस को ईजिली समझने के लिए हमें एक कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखना है। ऐसा बिजनेस जो एक फैमिली के एक या एक से ज़्यादा व्यक्ति के द्वारा मैनेज किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है एंड उसको चलाया जाता है, उसी को ही हम फैमिली बिजनेस कहते हैं। फैमिली बिजनेस का कॉन्सेप्ट काफ़ी पुराना है। अगर हम देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो ओल्ड कॉन्सेप्ट लेंगे हम फैमिली बिजनेस का लेंगे, क्योंकि पहले क्या होता था, जो ग्रैंडफादर है वो बिजनेस करेंगे, आगे फादर बिजनेस, आगे उनका बेटा बिजनेस को बढ़ाता है, तो वही एक फैमिली बिजनेस का पार्ट बन जाता है। अगर फैमिली बिजनेस पूरे वर्ल्ड की बात की जाए तो मैक्सिमम जो है वो सिक्सटी परसेंट, फोर्टी परसेंट जो इकॉनमी है वो फैमिली बिजनेस के द्वारा ही कंट्रोल की जाती है। फैमिली बिजनेस बहुत सी कंट्री में पॉपुलर है। अगर इंडिया की बात करें तो बहुत से लोग जो हैं वो फैमिली बिजनेस को अडॉप्ट कर रहे हैं, फैमिली बिजनेस को चला रहे हैं। और फैमिली बिजनेस में से जो मेन चीज़ आती है दैट इज़ वन की ज़रूरी नहीं कि जो फैमिली के ही मेंबर्स इसमें इंक्लूड किए जाते हैं, बट कि नॉन फैमिली मेंबर जो हैं वो इसमें मैक्सिमम एम्प्लॉय होते हैं। फैमिली बिजनेस में फैमिली के मेंबर्स जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मेंबर्स में रहते हैं, स्ट्रेटजी प्लानिंग करते हैं, परफॉर्मेंस करते हैं। और कुछ फैमिली मेंबर्स ऐसे होते हैं जो एम्प्लॉय की तरह काम करते हैं, उनको सैलरी मिलती है, ज़्यादा हेडेक नहीं लेते हैं। सो, काफ़ी ऐसे फैमिलीज़ हैं जो uh, साथ में ऑनरशिप का काम तो करती करती है, लेकिन बिजनेस को मैनेज भी करती है। मैक्सिमम जो डिसीजन पावर रहती है वो आपके पास फैमिली बिजनेस के पास ही होती है, फैमिली के मेंबर्स के पास रहती है। फैमिली बिजनेस के अगर करैक्टरिस्टिक्स की बात की जाए तो वैसे तो काफ़ी करैक्टरिस्टिक्स है, आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन जो थ्री मेन करैक्टर है वो बहुत ही पॉपुलर हैं फैमिली बिजनेस में। पहला आता है this is the predominance. Predominance का मतलब है कि जो भी फैमिली बिजनेस है they can be control by the family member, उनके द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है, मैनेज किया जाता है एंड चलाया जाता है। तो ये एक मेन जो है प्री डोमिनेंस जो है मेन करेक्टर रहता है फैमिली बिजनेस में।
एंड नेक्स्ट वन आता है इंगेजमेंट एंड आइडेंटिफिकेशन। अगर इंगेजमेंट की बात की जाए तो फैमिली बिजनेस हर एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहते हैं एंड उनकी जो फैमिली मेम्बर्स की परसेंटेज रहती है कंट्रोलिंग पावर की या फिर डिसीजन मेकिंग पावर की, तो वो काफ़ी इन्वॉल्वमेंट रहती है। उनकी जो इंगेजमेंट है हर एक्टिविटीज़ में, हर चीज़ में डिसीजन लेने की, वो काफ़ी बनी रहती है। And the last one is identification. जो फैमिली बिजनेस के मेंबर होते हैं वो बहुत ही लॉयल होते हैं, अपने काम के लिए कमिटमेंट करते हैं एंड उसी चीज़ को लेके वो आगे बढ़ते हैं। उनका जो मोटिव रहता है अपने बिजनेस को करने के लिए वो बिल्कुल लॉयलिटी मेंटेन रखते हैं, क्योंकि लोग जो है उनके बिजनेस में तभी काम करते हैं या उनके बिजनेस के प्रोडक्ट के साथ तभी जुड़ते हैं अगर वो लॉयल रहेंगे। अगर वो लॉयल नहीं रहेंगे, उनकी कमिटमेंट सही नहीं रहेगी, तो लोग उनके प्रोडक्ट को ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं देना पसंद करते हैं। सो, काफ़ी ऐसे एग्जाम्पल हैं जो फैमिली बिजनेस में आते हैं। बहुत से ऐसे बिगेस्ट, जैसे टाटा की बात करें या फिर अंबानी फैमिली की बात करें तो वो भी एक फैमिली बिजनेस का मेन एग्जाम्पल है इंडिया में। और देखिए अगर वॉलमार्ट की बात करते हैं तो वॉलमार्ट भी एक फैमिली बिजनेस है जो यूनाइटेड स्टेट के थ्रू चलाया गया था और इसके जो फाउंडर थे वो वॉल वाल्टन थे। तो वाल्टन के थ्रू वॉलमार्ट का शुरुआत की थी यूनाइटेड स्टेट में। तो हम अगर वॉलमार्ट की बात करें तो वॉलमार्ट भी एक फैमिली बिजनेस का ही एग्जाम्पल है जो यूएसए में चला बिजनेस सेटअप था एंड ये भी एक फैमिली बिजनेस है। आजकल काफ़ी एग्जाम्पल है। अगर हम फेसबुक की बात करते हैं तो फेसबुक के फाउंडर हैं जुकरबर्ग। अगर और यूनाइटेड स्टेट में इन्होंने अपना बिजनेस शुरू किया था। इनके जो फैमिली के मेंबर्स हैं वो भी इस फैमिली के बिजनेस में इन्वॉल्व हैं। या फिर सैमसंग की बात करते हैं, सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक, ये सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक में भी इनके जो फाउंडर हैं सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक के ली है, इनकी फैमिली ली से शुरू किया था। साउथ कोरिया कंट्री में इंफॉर्मेशन IT के सेक्टर में सैमसंग काफ़ी डेवलप्ड है और ये भी मेन जो है वो फैमिली बिजनेस का एग्जांपल है। ओरेकल लैंग्वेज आपने आ, सुना होगा तो एलिसन ने ओरेकल को फाउंड किया था। ओरेकल का भी जो मेन हेड ऑफिस है वो यूएसए में है एंड ये भी IT से रिलेटेड है। ये भी फैमिली जो इनका बिजनेस है वो भी फैमिली के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, मैनेज किया जाता है। नाइकी के बारे में बात करते हैं तो नाइकी के अभी फैमिली बिजनेस के नाइट ने शुरू किया था और ये भी यूएसए में सेटअप है। <coughs> सॉरी, तो ये भी फैमिली बिजनेस का एग्जांपल है। टाटा की बात करते हैं, टाटा फैमिली ग्रुप है एक तरह का, उन्होंने कंट्रोल किया है, इंडिया में शुरू है तो टाटा फैमिली ने इसको शुरू किया था। एंड सन हांगकांग की बात करते हैं तो हांगकांग में कियोक के थ्रू जो है ये बिजनेस शुरू किया गया था, सन हांगकांग, हांगकाई प्रॉपर्टी सॉरी।
तो ये भी आ, इनके द्वारा शुरू किया गया था क्यॉक के द्वारा। तो ये मेन कुछ एग्जाम्पल है फैमिली बिजनेस के। अब बात करते हैं कुछ मेन करैक्टरिस्टिक्स की फैमिली बिजनेस के बारे में। आगे अगर फैमिली बिजनेस की हम नेचर्स की बात करें तो सबसे पहले मेन चीज़ रहती है कि स्ट्रॉन्ग इंटर रिलेशनशिप, क्योंकि फैमिली बिजनेस तभी चलेगा जब आपस के लोगों के साथ जो है वो स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप होगा। अगर स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप नहीं होगा तो फैमिली बिजनेस ज़्यादा ग्रो नहीं कर सकता है। तो one of the most important characteristics of family business is strong inter relationship. अगर स्ट्रॉन्ग इंटर रिलेशनशिप होगा, क्योंकि जो भी हाई पोस्ट पे सीईओ होते हैं, स्मॉल मैनेजमेंट टीम या फैमिली मेंबर्स होते हैं, वो आपस में ऑनरशिप और मैनेजमेंट करते हैं बिजनेस को, तो उनका आपस में कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी है। एंड सेकंड वन जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, this is to business transfer. कभी कभार हम बिजनेस में काफ़ी मेंबर होते हैं और जो ऑनरशिप है one person to another transfer की जाती है, तो वो एक फेथ रहता है आपस में, जो भी इंटेंशन या रियलाइजेशंस होती है चेंजेस की, कि जब भी हम ऑनरशिप और मैनेजमेंट कोई one person to another transfer करते हैं तो वो एक बिलीव के साथ ट्रांसफ़र किया जाना चाहिए कि जिसमें कैपेबिलिटी हो डिसीजन मेकिंग की या फिर चीज़ों को कंट्रोल करने की, एडमिनिस्ट्रेटिव फीचर्स होने चाहिए, एम्प्लॉय के फीचर्स उस, उस व्यक्ति में होने चाहिए, उसी को ही वो बिजनेस ट्रांसफ़र किया जाता है। थर्ड है कि जो फैमिली बिजनेस है वो लॉन्ग टर्म सस्टेन रहता है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि फैमिली बिजनेस सिर्फ वन ईयर टू ईयर के लिए या दो तीन सालों के लिए शुरू किया जाता है। फैमिली बिजनेस फोकस करता है लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी के लिए, क्योंकि वो लंबे टाइम के लिए प्रॉफिट जनरेट कर सके rather than to short term profit. So family business का एक मेन कंपोनेंट रहता है कि लॉन्ग टर्म प्रॉफिट जनरेट करना। फोर्थ वन है कि फैमिली बिजनेस हमेशा ही ऑरिजिनेट होता है स्मॉल फैमिली से। ऐसा नहीं है कि हर कोई व्यक्ति जो पहले ही अमीर हो जाएगा या बिजनेसमैन बन जाता है, क्योंकि जब हम शुरुआत छोटे लेवल से करते हैं तो स्मॉल फैमिली से करते हैं तो वही बिजनेस जो है वो आगे होके ज़्यादा डेवलप हो जाता है। ज़्यादातर लोग जो है वो हिंदू जॉइंट फैमिली से ये बिजनेस शुरू करते हैं और काफ़ी डेवलपमेंट इसमें रहती है। एंड मैक्सिमम जो फैमिली बिजनेस में मेंबर रहते हैं वो मेल मेंबर रहते हैं, क्योंकि मेल मेंबर का जो कोऑर्डिनेशन है वो काफ़ी बना रहता है। और इंडियन फैमिली बिजनेस की बात करें तो मैक्सिमम लोगों ने जो मेल मेंबर है, अगर हम हिस्ट्री की बात भी करते हैं, चाहे टाटा हो अंबानी हो, तो मेल मेंबर्स का डोमिनेंस इसमें काफ़ी बना रहता है। ज़्यादा इंपॉर्टेंस डॉटर को नहीं दी जाती है, बल्कि सन को ही, एक बेटे को ज़्यादा इन्वॉल्व किया जाता है बिजनेस में। एंड जो मेन इसमें नेचर है that is the lack of the professionalism, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि इनके फैमिली के सारे के सारे लोग जो है वो प्रोफेशनल हो और एक्सपर्ट हो फील्ड में। इंडियन फैमिली बिजनेस जो है वो ज़्यादातर जो है वो नॉन प्रोफेशनल नेचर की रहती है। लैक ऑफ द प्रोफेशनलिज्म इसमें काफ़ी पाया जाता है, क्योंकि जो नॉन फैमिली मैनेजर होते हैं वो का एक्सपर्ट तो होते हैं, नो डाउट उनमें टैलेंट होता है, उनको हायर करके ऐसे एम्प्लॉय बनाया जाता है, जबकि उनको एक तरह की ऑनरशिप प्रोवाइड नहीं की जाती है। एंड फैमिली बिजनेस में ग्रुप ऑफ द पीपल्स काफ़ी इन्वॉल्व होते हैं। ज़रूरी नहीं आपके फैमिली के ही लोग इन्वॉल्व हो, बल्कि आपके रिलेटिव भी उसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं। फैमिली बिजनेस तभी सक्सेसफुल होता है जब म्यूचुअल रिलेशनशिप या ट्रस्ट हो। अगर ट्रस्ट नहीं होगा then they can be not survive for the long term sustainability. And family members का जो मेन मोटिव रहता है this is the control one, कि फैमिली मेम्बर्स के लोग जो है वो बिजनेस को खुद कंट्रोल करते हैं, खुद चलाते हैं। डिसीजन मेकिंग जो पावर है मैक्सिमम वो फैमिली मेम्बर्स के पास रहती है। एंड ज़्यादातर जो फैमिली मेम्बर्स में देखा जाए तो कास्ट रिलेटेड या एवरी कास्ट जो है वो अपने जो फैमिली के लोग होंगे उनको वो ज़्यादा इन्वॉल्व करेंगे, यानी कास्ट रिलेटेड रिलेशन जो है वो काफ़ी इसमें रहता है। फैमिली बिजनेस की कैटेगरी काफ़ी टाइम की होती है। ऐसा नहीं कि हर फैमिली जो है वो कंट्रोल भी करती है, मैनेज भी करती है एंड लीड भी करती है। अगर हम फैमिली बिजनेस की कैटेगरी की बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज रहती है फैमिली बिजनेस में। फर्स्ट वन कैटेगरी की बात करते हैं, this is to be family owned business. ऐसा बिजनेस जो वो उसमें ऑनरशिप रहती है, जो व्यक्तियों के पास जस्ट ओनली पावर रहती है ऑनरशिप की, लेकिन काम करवाना है या प्रोफेशनल जो लोग हैं वो बाहर से हायर किए जाते हैं। तो फैमिली बिजनेस जो है वो एक या एक से ज़्यादा व्यक्ति के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। और ये जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी पुराना है, क्योंकि इसमें जो मालिक होता है वो फैमिली के लोग होते हैं, बाकी लोगों को जो मालिक का हक होता है, ऑनरशिप का हक होता है, वो नहीं होता है। और यहाँ पे जो मालिक होंगे वो फैमिली के लोग होंगे, लेकिन ज़्यादातर इनका अगर इनको अपना बिजनेस चलाना है, लॉन्ग टर्म फोकस रखना है, तो उनका जो कंसर्न रहता है वो अपने एम्प्लॉय के प्रति ज़्यादा रहता है। उनको पता है कि बिजनेस कौन चलाएगा, एम्प्लॉय चलाएंगे, तो उनके लिए उनकी कमिटमेंट फोकस काफ़ी बना रहता है। सेकंड वन है family owned and the managed business. इसमें क्या होता है कि फैमिली के मेंबर जो है वो मालिक तो होते ही होते हैं, लेकिन वो चीज़ों को मैनेज भी करते हैं।
काफ़ी उनके पास शेयर तो रहते ही रहते हैं, लेकिन हो सकता है फैमिली का एक व्यक्ति एक से ज़्यादा के पास जो ऑनरशिप हो, साथ में फैमिली के काफ़ी लोग चीज़ों को मैनेज करते हैं। वो टॉप लेवल मैनेजमेंट कर में एक व्यक्ति एक से ज़्यादा व्यक्ति रहता है और चीज़ों को मैनेज करता है, देखता है। डिसीज़न मेकिंग जो पावर रहती है वो मैक्सिमम फैमिली मेंबर्स के पास रहती है, क्योंकि जब भी कोई हम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग करते हैं, अदर व्यक्तियों की मीटिंग करते हैं, तो मैक्सिमम उसमें अगर फैमिली मेंबर होंगे तो डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो एक तरफ यानी कि उसी साइड को रहेगी। थर्ड वन है family owned and the lead business. Family owned and the lead business जो है वो इसमें भी सेम रहता है कि जो मैक्सिमम वोटिंग पावर है वो फैमिली के मेंबर्स के लिए रहती है, and but not essentially majority of shares owned by member in the single person of family, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि फैमिली का एक व्यक्ति सारे के सारे शेयर्स को लेगा, एक से ज़्यादा व्यक्ति के पास भी शेयर हो सकते हैं। एंड इस टाइप में जो है वो डायनामिक पार्टिसिपेशन रहती है फैमिली बिजनेस की, और इसमें टॉप लेवल मैनेजमेंट में काफ़ी लोग फैमिली मेम्बर के रहते हैं और जो कंट्रोल बना रहता है यानी कि जो मैक्सिमम कंट्रोल है वो भी फैमिली बिजनेस के पास ही बना रहता है, क्योंकि फैमिली को लीड भी कौन कर रहा है, फैमिली बिजनेस ही कर रही है। इसलिए लीड करने के लिए जो डिसीज़न होगा या फिर जो भी मेजोरिटी ऑफ डिसीजन होगा वो मैक्सिमम फैमिली के मेंबर के द्वारा ही लिए जाएंगे। एंड ज़्यादातर जो मेंबर्स होते हैं वो major influenced on the business activity, इसलिए फैमिली फर्म जो है अपने हिसाब से चीज़ों को चेंज करती रहती है, रेगुलेट करती है। लीड का बात है मतलब अपने हिसाब से वो चीज़ों को चेंज कर सकती है, उनके पास इतना कंट्रोलिंग पावर होता है। एंड कुछ फैमिली बिजनेस ऐसे होते हैं जो सोल प्रैक्टिशनर की तरह काम करते हैं, यानी कि इसमें एक ही व्यक्ति जो मेजर रोल प्ले करता है, उसी के डिसीजन को बाकी लोग मानते हैं, यानी वन मैन बिजनेस के नाम से इसको हम बोल सकते हैं। जो मैक्सिमम रोल है डिसीजन लेने का या फिर एक्टिविटी का, वो एक व्यक्ति उसमें रोल प्ले करता है। कुछ ऐसे बिजनेस होते हैं जो एसोसिएटेड नेचर के होते हैं, एसोसिएटेड पार्टनर के होते हैं, एंड ये एक तरह की फॉर्मल पार्टनरशिप तो नहीं होती है, लेकिन वो आपस में एक दो एंटरप्रेन्योर्स मिलके जो सिबलिंग होते हैं, वो कजन्स होते हैं, वो आपस में मिलकर फैमिली को चलाते हैं और उनके पास कंट्रोलिंग पावर होती है। तो एसोसिएट्स पार्टनर, सिबलिंग पार्टनर होते हैं जो आपस में मिलकर हम आ, काम को करते हैं। और कुछ फैमिली बिजनेस होते हैं जो फैमिली के द्वारा कंट्रोल तो किए जाते हैं, आ, लेकिन जो मैक्सिमम जो इन्फ्लुएंसर होते हैं वो फैमिली के लोग होते हैं, फैमिली के लोगों से वो प्रभावित होते हैं, उनके रोल से प्रभावित होते हैं और उनकी थिंकिंग थॉट जो है वो आपस से मैच करती है। तो कुछ फैमिली बिजनेस ऐसे होते हैं जो एक फैमिली इन्फ्लुएंसर का काम करते हैं बिजनेस के लिए। तो नेक्स्ट टॉपिक हम बाद में डिस्कस करेंगे।